नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज 10 अक्टूबर 2022, आज TCS ने क्वार्टर टू के जो फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं अनाउंस किए हैं, तो इस रिजल्ट को हम डिटेल में एनालाइज करेंगे। So let's start it. अगर इस क्वार्टर में TCS का टोटल इनकम अगर हम देखते हैं तो लगभग TCS ने 56,274 करोड़ रुपीस का टोटल इनकम अर्न किया है। अगर इसको हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो लास्ट क्वार्टर में TCS ने लगभग 53,000 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू अर्न किया था। तो इस बार हमको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जंप होते हुए दिख रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी ने जो टोटल रेवेन्यू था 47,000 करोड़ रुपीस के आसपास टोटल रेवेन्यू अर्न किया था, जो कि इस क्वार्टर में बढ़कर 56,000 करोड़ रुपीस के आसपास पहुंचा है। तो quarter on quarter basis and year on year basis जो कंपनी का टोटल इनकम है इसमें हमको ग्रोथ दिखाई दे रही है। अगर कंपनी के एक्सपेंस के बारे में बात की जाए तो इस क्वार्टर कंपनी ने लगभग 42,000 करोड़ रुपीस का एक्सपेंस इस क्वार्टर में किया है। अगर इसको हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपेयर करें तो लास्ट क्वार्टर कंपनी ने जो एक्सपेंस किया था 40,000 करोड़ रुपीस का एक्सपेंस था, जो कि बढ़कर 42,000 करोड़ रुपीस का हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमको एक्सपेंस बढ़ता हुआ दिख रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी का जो एक्सपेंस था लगभग 35,000 करोड़ रुपीस था, जो कि बढ़कर अभी 42,000 करोड़ रुपीस हो चुका है। तो quarter on quarter basis and year on year basis company का जो एक्सपेंस है हमको बढ़ता हुआ दिख रहा है। अगर कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं तो इसका जो डायरेक्टली इम्पैक्ट होता है वो नेट प्रॉफिट पे होता है। तो अगर हम नेट प्रॉफिट देखेंगे कंपनी का इस क्वार्टर में तो लगभग 10,538 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट कंपनी ने इस क्वार्टर में किया है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे तो लास्ट क्वार्टर लगभग 8,000 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट था, जो कि बढ़कर अभी 10,000 करोड़ रुपीस हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हम प्रॉफिट में जंप होते हुए दिख रही है। अगर हम last year on year basis पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी का जो प्रॉफिट था 9,504 करोड़ रुपीस, जो बढ़कर अभी 10 करोड़ रुपीस के आसपास हो चुका है। तो year on year basis and quarter on quarter basis company का जो रेवेन्यू है इसमें हमको जंप होती हुई दिख रही है।
अगर कंपनी के अर्निंग्स पर इक्विटी शेयर्स की बात की जाए तो इस क्वार्टर कंपनी का जो ईपीएस है 28.51 रुपीज़ है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हम इसको अगर कंपेयर करेंगे तो लास्ट क्वार्टर कंपनी का जो ईपीएस था लगभग 25 रुपीज़ था, जो कि बढ़कर 28 रुपीज़ के आसपास हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जंप दिखाई दे रही है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो जो लास्ट ईयर था वो 26 रुपीज़ के आसपास ईपीएस था, जो कि बढ़कर 28 रुपीज़ हो चुका है। तो quarter on quarter and year on year basis पे ईपीएस में हमको ग्रोथ हो, होते हुए दिख रहा है। कंपनी ने लगभग एट रुपीज़ का डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.